Madhya Pradesh के निमाड़ और खासकर खरगोन जिले में सफ़ेद सोना यानी कि कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। ज़िले में करीब सवा दो लाख हेक्टेयर में बीटी कपास की बुआई होती है। इस वर्ष मौसम की मार झेलने के बावजूद दिवाली पर कृषि मंडी में कपास की बम्पर आवक हो रही है। रोजाना किसान यहाँ भारी मात्रा में वाहन लेकर अपनी उपज बेचने पहुँच रहे हैं। बता दें कि कृषि उपज मंडी में सितंबर माह में कपास की खरीदी प्रारंभ हुई थी। पिछले साल के मुकाबले इस साल सितंबर में करीब उनतीस फीसदी से ज़्यादा कपास की आवक हुई है। वहीं अक्टूबर माह में 50 फीसदी से ज़्यादा कपास की आवक देखी जा रही है। दोनों ही महीनों का औसत प्रतिशत निकाला जाए तो करीब चौवालीस फीसदी अधिक कपास की खरीदी इस वर्ष की गई है बीते साल के मुकाबले। वहीं अगर भाव की हम बात करें तो अच्छी क्वालिटी की कपास का यहाँ करीब चौहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से किसानों को दाम मिल रहा है। मंडी सचिव लक्ष्मण सिंह ठाकुर बताते हैं कि बारिश और गर्मी से किसानों की कपास की फसलों पर प्रभाव तो पड़ा है, लेकिन मंडी में अभी आवक पिछले साल की तुलना में ज़्यादा ही देखी जा रही है। दिसंबर जनवरी तक आवक रहेगी, उसके बाद डाउन होने की गुंजाइश है। हालाँकि मार्च तक खरीदी होगी। अभी सितंबर और अक्टूबर दोनों ही महीनों में करीब दो लाख चार हज़ार आठ सौ एक क्विंटल कपास की खरीदी हो चुकी है, जबकि 2022 में यह आंकड़ा एक लाख बयालीस हज़ार बानवे क्विंटल रहा था। आपको बता दें कि ज़िले की मिट्टी से निकलने वाले सफ़ेद सोने से सूत बनता है, जिसका उपयोग कपड़ा बनाने में होता है। खरगोन के कपास से बनने वाला सूत देसी नहीं बल्कि विदेशों तक पहुँचता है।
अभी तो कपास की आवक अच्छी चल रही है। पिछले जो बारिश हुई थी, बारिश के कारण थोड़ा लॉस ज़रूर हुआ है। और अभी लास्ट ईयर की तुलना में हमारे पास में जो डेटा है, सितंबर में हमारा चालू हुआ था और अक्टूबर अभी दूसरा महीना है। एक लाख बयालीस हज़ार कुंटल लास्ट ईयर था, अभी दो लाख कुंटल हो गया है। लास्ट ईयर की तुलना में फोर्टी फोर परसेंट प्लस है अभी।
प्लस में चल रहा है। सर क्या लगता है आने वाले समय में और मतलब
चलेगा और चलेगी आवक तो मेरे को लग रहा है दिसंबर जनवरी तक रहेगा, फिर उसके बाद डाउन हो जाएगा।
सर अगर हम सालाना आकलन निकालेंगे तो पिछले साल के मुकाबले इस साल कमी देखी जाएगी क्या?
पिछले साल से तो अभी तो बढ़ के ही है, लास्ट में जाने पता चलेगा, अप्रैल टू मार्च हम कंपेयर करते हैं, उसके हिसाब से अगर जनवरी फरवरी मार्च तक चलेगा तो मैं समझता हूँ कि हो जाएगा कवर। तो अभी अच्छे माल के सात हज़ार से ऊपर जा रहा है, सात हज़ार बहत्तर सौ तक भी जा रहा है और एवरेज करीब करीब सात हज़ार के समथिंग।
चल रहे होंगे। मिनिमम क्या जा रहा है सर?
मिनिमम छः हज़ार छः हज़ार के करीब है।
सर रोज़ाना कितने वाहन आ पा रहे हैं?
वाहनों की संख्या करीब छः सौ के करीब हो रहे हैं, छः सौ वाहन हो जाते हैं, किसी दिन आठ सौ भी हो जाते हैं। मंडे को एक्चुअल में बढ़ जाते हैं और बाकी दिनों में छः सौ सात सौ के करीब करीब आवक हो रही है।
Deepak Pandey, Local18, Khargone.